नमस्कार साथियों, SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम चंद्रशेखर है। UPSC 2024 प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए करंट अफेयर रिवीजन क्लास शुरू की गई है। उसमें भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित जो प्रश्न हैं, जो टॉपिक हैं, प्रश्नों के माध्यम से हम कवर कर रहे हैं। तो June 2023 में जो टॉपिक चर्चा में रहे हैं उनको हम प्रश्नों के माध्यम से कवर कर रहे हैं। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं और इस सेशन में पहले प्रश्न को देख लेते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में है, आप जिसमें कंफर्टेबल हो देख सकते हैं। अगर कहीं दिक्कत हो तो आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन कह रहा है, चीन के विकासशील देश के दर्जे को समाप्त करने के लिए अमेरिका द्वारा एक कानून को मंजूरी दी गई है। दूसरा कथन ये कह रहा है, डब्ल्यूटीओ के अनुसार कोई भी सदस्य देश स्वयं को विकासशील देश घोषित करने के लिए स्वतंत्र है। डब्ल्यूटीओ के अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि कोई भी देश अपने आप को विकासशील देश या विकसित घोषित कर सकता है, इसमें कोई समस्या नहीं है। तो अब यहाँ पर देख लेते हैं, यह आपसे पूछा गया है कि सही कौन सा है। कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन ए की सही व्याख्या है। ए ऑप्शन कह रहा है, बी ऑप्शन कह रहा है कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन ए की सही व्याख्या नहीं है। सी कह रहा है कथन ए सही है किंतु कथन दो गलत है। डी कह रहा है कथन एक गलत है किंतु कथन दो सही है। अब एक बार इसकी व्याख्या देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम बात करेंगे, दोबारा इस पर लौट करके आएंगे और उसको सॉल्व करेंगे। हालांकि आंसर आप लोगों को दिख रहा है, फिर भी एक बार इसकी व्याख्या देख लेते हैं। ये न्यूज़ में रहा है, द इकोनॉमिक्स टाइम्स में ये उसकी न्यूज़पेपर की कटिंग है। इससे आप लोगों को ये पता चल रहा है कि हाँ, ये वास्तव में न्यूज़ में रहा है। चर्चा में क्यों है? तो इसलिए है क्योंकि चीन के विकासशील देश के दर्जे को समाप्त करने के लिए अमेरिकी सीनेट की एक समिति ने कानून को मंजूरी दी है। कानून को मंजूरी देने के साथ साथ प्रमुख बिंदु ये है कि अमेरिकी कानून के तहत चीन अब विकास, विकासशील देश नहीं माना जाएगा। कारण ये है कि जो चीन की अर्थव्यवस्था है काफ़ी विस्तृत अर्थव्यवस्था है, सैन्य शक्ति इसकी बड़ी है, इसके साथ साथ विश्व में आ, उसके द्वारा बड़े पैमाने पर निवेश भी किया जा रहा है, अलग अलग क्षेत्रों में निवेश किया जा रहा है। O B R, O B O R परियोजना के बारे में भी जानते हैं। डब्ल्यूटीओ ने विकसित और विकासशील देशों को परिभाषित नहीं किया है, सामान्यतः इसको परिभाषित नहीं किया है। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि वर्ल्ड बैंक आय के आधार पर इसको अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करता है। फिलहाल सदस्य देश स्वयं को विकसित या विकासशील घोषित करने के लिए स्वतंत्र हैं, जो डब्ल्यूटीओ के सदस्य देश हैं। संयुक्त राष्ट्र विकासशील देशों की कोई औपचारिक परिभाषा निर्धारित नहीं की गई है। साथ ही साथ यहाँ पर देख लें, विकासशील देश होने के लाभ क्या हैं, तो तुलनात्मक रूप से आसान शर्तों पर इन्हें ऋण प्राप्त हो जाता है। यदि विकासशील देश का दर्जा किसी देश को प्राप्त हुआ है तो वैश्विक संगठनों से उन्हें आसान किस्तों पर, आसान शर्तों पर ऋण प्राप्त हो जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से तकनीकी सहायता प्राप्त करने में भी लचीला व्यवहार अपनाया जाता है। डब्ल्यूटीओ के समझौते लागू करने में भी इन्हें अतिरिक्त छूट दे दी जाती है। इसके साथ साथ कुछ जो विकसित देश हैं इन्हें कुछ अलग से एक तरफा रियायत भी दे देते हैं या लाभ आप कह सकते हैं। जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में दायित्वों के मामले में भी इनके साथ नरम व्यवहार किया जाता है, क्योंकि इन्होंने विकास की अभी उस अवस्था को नहीं प्राप्त किया है जिस अवस्था में कई ऐसे देश हैं जो विकसित हो चुके हैं या विकसित अर्थव्यवस्था की श्रेणी में जा चुके हैं। तो ये जो मैंने आपसे कहा वर्ल्ड बैंक के बारे में, वो इस तरह से निर्धारित किया करता है, ये भी आपके सामने है। अब बात कर लेते हैं जो यहाँ पर पूछा गया है, इसमें सही कौन सा विकल्प है, तो बी आपका सही विकल्प है। बी यहाँ पर देखें, कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, मतलब व्याख्या नहीं कर रहा है, लेकिन दोनों ही कथन अपने आप में सही हैं। ये आपने प्रश्न देख लिया। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के संदर्भ में गलत है, के संबंध में गलत है। अब ये आपसे गलत पूछ रहा है, तो इसको पढ़ने से पहले एक बार व्याख्या देख लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो ये पेपर की कटिंग है, कटिंग के साथ साथ यहाँ पर देखें चर्चा में क्यों है, तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, जिसे संक्षेप में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम भी कहा जाता है, यूएनडीपी कहा जाता है, ने महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के साथ साझेदारी की है। अब साझेदारी का उद्देश्य क्या है यह भी ध्यान रखने की आवश्यकता है। तो इसलिए किया गया है ताकि जो महिला उद्यमी हैं, उद्यमिता के क्षेत्र में इन्हें सशक्त बनाया जाए, करियर विकल्प के चयन में सशक्त बनाया जाए। साथ ही साथ यह भी समझने की आवश्यकता है कि जो उद्यमशीलता है, एंटरप्रेन्योरशिप, देश में कुल उद्यमियों में महिलाओं की जो भागीदारी है महज 15% है। इस साझेदारी से महिलाओं को निम्नलिखित क्षेत्रों में अपने स्वयं के उद्यमों को शुरू करने, उद्यम आप व्यवसाय कह सकते हैं, ऐसे कह सकते हैं, शुरू करने और विस्तार करने के लिए सहायता मिलेगी। अब किसमें किसमें सहायता मिलेगी, तो देखभाल अर्थव्यवस्था, सवाल ये है कि देखभाल अर्थव्यवस्था कहते किसको हैं।
वह आर्थिक गतिविधि जिसमें देखभाल और सहायता सेवाएं शामिल हैं उनको कहा जाता है देखभाल अर्थव्यवस्था। जैसे मान लीजिए शिक्षा के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में बच्चों की देखभाल से संबंधित, वृद्धजनों की देखभाल से संबंधित या सामाजिक देखभाल से संबंधित। डिजिटल अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, तो डिजिटल अर्थव्यवस्था का सीधा सीधा सा मतलब ये है, अर्थात इसका अर्थ ये है हाइपर कनेक्टिविटी। हाइपर कनेक्टिविटी किसके किसके मध्य, तो लोगों और संगठनों के मध्य मशीनों की बढ़ती और अंतर संबद्धता को यहाँ पर दर्शाया जा रहा है डिजिटल अर्थव्यवस्था के माध्यम से। अब इसमें कैसे कनेक्ट, कैसे कनेक्ट किया जाता है, जैसे इंटरनेट ऑफ थिंग्स, मोबाइल प्रौद्योगिकी की आप बात कर सकते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के बारे में मैंने बताया ही। तो यहाँ डिजिटल अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, इलेक्ट्रॉनिक गतिशीलता के क्षेत्र में, अवशिष्ट प्रबंधन के क्षेत्र में, ठीक है। यह एक तीन वर्षीय कार्यक्रम है, फैक्ट भी ध्यान रखना है, जिसे वर्ष 2025 से आगे बढ़ाया जा सकेगा। इसके प्रारंभिक चरण में आठ शहरों को शामिल करने की योजना बनाई गई है, ठीक है। तो ये आप लोगों ने समझ लिया। इसको समझने के बाद इसी से संबंधित कुछ और बातों को देख लें। दीनदयाल, ठीक है, योजना के बारे में, तो शुरुआत इसकी कब हुई थी, तो वर्ष 2013 में इसकी शुरुआत हुई थी। स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना के स्थान पर इसकी शुरुआत की गई है। प्रकार क्या है, तो ये केंद्र प्रायोजित योजना है। मैंने इससे पहले वाले सेशन में केंद्र प्रायोजित योजना और केंद्रीय क्षेत्र की योजना दोनों के बारे में मैंने चर्चा किया था, ठीक है। केंद्र और राज्य सरकारें द्वारा वित्त पोषण यहाँ पर कितना होगा, तो 60 और 40 के रेशियो में होगा, तो ये केंद्र प्रायोजित योजना है, ठीक है। केंद्रीय क्षेत्र की योजना का मतलब ये है कि उसमें 100% जो वित्त पोषण होता है वो केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता है। यह केंद्र प्रायोजित योजना है, तो इसमें 40 और साठ और 40 का रेशियो है। क्षेत्रों के हिसाब से बदलता है, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में 90 और 10 का रेशियो होता है। 10 का मतलब ये है कि राज्य सरकार, जो राज्य सर, जो राज्य है उस राज्य सरकार के द्वारा वित्त पोषण किया जाएगा। कार्यान्वित कौन कर रहा है, तो आवास और शहरी कार्य मंत्रालय। ये बात हम लोगों ने समझ लिया। इसकी व्याख्या देखने के बाद अब आते हैं प्रश्न पर। सही कौन सा है, इसमें से बी ऑप्शन सही है। यह केंद्र और राज्य दोनों सरकारों द्वारा सत्तर और तीस के अनुपात में वित्त पोषित है। आपसे ये पूछा गया है गलत कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा है, साठ और चालीस के अनुपात में वित्त पोषित है। बाकी सभी स्टेटमेंट सही हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देख लें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विनियमित संस्थाएं विलफुल डिफॉल्टर खातों के संबंध में सुलह समझौता कर सकती हैं, ठीक है। दूसरा कह रहा है तकनीकी राइट ऑफ के लिए बोर्ड ऑफ अनुमोदित नीतियों को लागू करना होगा। तीसरा, सुलह समझौते में शामिल पक्षकारों के लिए अधिकतम cooling, cooling off period, cooling off period का मतलब ये होता है, मान लीजिए मैंने एक जगह से जॉब छोड़ा और दूसरी जगह जॉब मैंने ज्वाइन किया, तो उसके बीच में जो समय होता है उसको कहा जाता है कूलिंग ऑफ पीरियड। तो ये कहा जा रहा है सुलह समझौते में शामिल जो पक्षकार हैं, एक बैंक है और एक कोई कंपनी की, कंपनी का ऑनर हो सकता है, तो पक्षकारों के लिए अधिकतम कूलिंग अवधि कितना है, एक वर्ष की होगी, इसके बारे में कहा गया है। अब यहाँ पर जो, अ, शब्द हैं उन शब्दों को देख लीजिए क्या कहा गया है। विलफुल डिफॉल्टर, विलफुल डिफॉल्टर का मतलब ये है कि एक ऐसा व्यक्ति है जिसने बैंक से ऋण लिया और ऋण वो जानबूझ करके लिया है कि ये जो मैं ऋण ले रहा हूँ ये मुझे लौटाना नहीं है, और उसने अपने आप को डिफॉल्टर घोषित कर दिया, तो इसको कहा जाता है जानबूझ करके डिफॉल्ट, डिफॉल्टर घोषित करना, इसे विलफुल डिफॉल्टर कहा जाता है। उसे, अ, उस ऋण को चुकाने की क्षमता वो व्यक्ति रखता है, लेकिन वो जानबूझ के ऐसा कर रहा है, वो नहीं चुकाना चाहता। यहाँ पर एक और शब्द है जो कहा जा रहा है तकनीकी राइट ऑफ। राइट ऑफ का मतलब ये है कि एक बैंक है, एक बैंक है, इसने एक व्यक्ति को, मान लीजिए कोई राम श्याम कुछ भी मान लीजिए जो आपको अच्छा लगता है, ये व्यक्ति है, बैंक ने इसको ऋण दिया, अब ये व्यक्ति इस ऋण को चुका नहीं पा रहा है, चुका नहीं पा रहा है, चुकाना नहीं चाहता है, कुछ भी मान लीजिए, ये एनपीए होगा, हो गया, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यानी कि ऐसी एसेट जो परफॉर्म नहीं कर रही है, ठीक है, जिसे हिंदी में गैर निष्पादित परिसंपत्ति कहा जाता है। अब थोड़े समय के लिए मान लेते हैं कि ये अमाउंट 10 लाख रुपए है, 10 लाख रुपए अब जो बैंक का अकाउंट है, बैंक के खाते में यह एनपीए दिखाई दे रहा है, तो बैंक इसको, इस धनराशि को किसी दूसरे स्रोत से पूरा कर लेता है, अपने लाभ से या किसी दूसरे स्रोत से पूरा करता है, और यहाँ अपने उस खाता बही से हटा देता है, इस एनपीए को हटा देता है, इसी को कहा जाता है राइट ऑफ करना। ठीक है, ये आपने समझ लिया। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इसकी व्याख्या के बारे में। तो व्याख्या क्या कहता है, यहाँ देखिए, चर्चा में क्यों है। आरबीआई ने सुलह समझौता और तकनीकी राइट ऑफ के लिए रूपरेखा जारी किया है। सुलह समझौता क्या है? यह ऋण प्राप्तकर्ता एवं जो विनियमित संस्था है, विनियमित संस्थाओं के बीच एक समझौता होगा। जो ऋण प्राप्त किया है और जिस संस्था ने ऋण दिया है, दोनों के मध्य समझौते को बता रहा है कि सुलह समझौता आपस में थोड़े समय के लिए आप इकॉनमी में जाइए और, और, अ, गहन अध्ययन करिए, विचार करिए कि एक व्यक्ति ने बैंक से ऋण लिया, ऋण लेने के बाद अब वो चुका नहीं पा रहा है। बहुत से ऐसे व्यक्ति होंगे जो चुकाना तो चाहते हैं लेकिन वो सक्षम नहीं है। ऐसी स्थिति में अब क्या होगा कि बैंक, बैंक को भी पता है कि ये चुकाना चाहता है लेकिन चुका नहीं पा रहा है, इसकी इनकम नहीं हो रही है, ऐसी स्थिति में कुछ अब उसके पास, बैंक के पास यही विकल्प बचता है कि उसकी संपत्ति को जब्त करे और जब्त करके नीलाम करके अपनी जो ऋण की राशि है वो वसूल ले। ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है कि बैंक और उस व्यक्ति के मध्य समझौता हो जाए कि जो अमाउंट, मान लीजिए बैंक ने 10 लाख का ऋण दिया है, उस 10 लाख के ऋण पर थोड़े समय के लिए मान लेते हैं 5 लाख का और ब्याज बन गया है, तो दोनों के मध्य समझौता हो जाता है और समझौता के हिसाब से जो उसमें पे करने के लिए कहा जाएगा उस विनियमित संस्था के द्वारा और उस व्यक्ति के द्वारा पे कर दिया जाएगा, तो हो सकता है कि वो एनपीए उसका समाधान वहीं पर हो जाए। तो ये कह रहा है सुलह समझौता ऋण प्राप्तकर्ता एवं विनियमित संस्थाओं के बीच एक समझौता है। इसके तहत ऋण प्राप्तकर्ता द्वारा विनियमित संस्था के बकाये का नगद निपटान किया जाता है। ठीक है, सुलह समझौता रूपरेखा का उद्देश्य क्या है? जो दबावग्रस्त परिसंपत्तियां हैं उनका समाधान करना, विनियमित संस्थाओं के लिए दिशा निर्देशों को तर्कसंगत बनाना और जो विनियमित संस्थाओं में सभी वाणिज्यिक बैंक, कौन-कौन सी ऐसी संस्थाएं हैं तो इसमें वाणिज्यिक बैंक हैं, इसके अलावा शहरी बैंक हैं, ठीक है, प्राथमिक शहरी बैंक हैं, राज्य और केंद्रीय सहकारी बैंक है, आवास जो कंपनियां हैं, आवास वित्त कंपनियां वो भी इसमें शामिल हैं। इसके अलावा जो N P, sorry N B F C हैं, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी, वो भी इसमें शामिल हैं। इन सबको एक साथ इसमें शामिल किया गया है। इसके साथ साथ आगे बढ़ें, रूपरेखा के प्रमुख बिंदु कौन-कौन से हैं? तो विनियमित संस्थाओं को सुलह समझौता और तकनीकी राइट ऑफ के लिए बोर्ड ऑफ, बोर्ड द्वारा अनुमोदित नीतियों को लागू करना होगा। तकनीकी राइट ऑफ, राइट ऑफ क्या है? यह एक सामान्य बैंकिंग प्रथा है जो ऋणदाताओं द्वारा खराब ऋणों की बैलेंस शीट को साफ करने के लिए किया जाता है। जो खराब ऋण है अर्थात एनपीए बन चुका है, उस बैलेंस शीट को साफ करने के लिए, जैसा कि मैंने कहा कि अन्य स्रोतों से उसकी पूर्ति कर लेना। उपयुक्त नीतियों में कुछ विशेष शर्तें शामिल होंगी, जैसे कि कर्मचारियों की जवाबदेही का आकलन करने के लिए रूपरेखा, प्रतिभूति का वसूली योग्य मूल्य निर्धारित करने के लिए पद्धति और समझौते के अनुमोदन या मंजूरी कह सकते हैं, मंजूरी के लिए शक्तियों का हस्तांतरण आदि। तो ये बातें आप लोग समझ चुके हैं, व्याख्या हमने देख लिया। अब व्याख्या के बाद जो हमारा प्रश्न है उस प्रश्न को देख लेते हैं। अब ये क्या कह रहा है प्रश्न, इसके लिए इसमें कौन सा सही है? तो इसमें आपका केवल दो सही है, बी इसमें सही है। ठीक है, विनियमित संस्थाएँ बिलफुल डिफॉल्टर खातों के संबंध में सुलह समझौता कर सकती हैं। तकनीकी राइट ऑफ के लिए अनुमोदित नीतियों को लागू करना, यहाँ पर कहा गया पक्षकारों के लिए अधिकतम कूलिंग, कूलिंग ऑफ पीरियड, ये तीनों आप लोगों ने देख लिया है, इसमें से केवल और केवल दो सही हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें।
अगले प्रश्न को देख लें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वित्तीय सेवा संस्थान, ठीक है, ये कह रहा है इसे बैंक्स बोर्ड ब्यूरो के स्थान पर गठित किया गया है। स्वाभाविक सी बात है, बिल्कुल सही है। यह वित्त मंत्रालय के अंतर्गत वित्तीय सेवा विभाग के अधीन स्थापित है। इसका गठन बैंकिंग वित्तीय क्षेत्र में पर्यवेक्षण के उद्देश्य से किया गया है। चौथा कह रहा है भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर इसके पदेन सदस्य हैं। ठीक है, आपसे सही पूछा गया है। अब इसकी व्याख्या देख लेते हैं। ठीक है, व्याख्या देखने के बाद तब हम दोबारा प्रश्न पर आएंगे। वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो ने general insurance corporation of India और नेशनल इंश्योरेंस कंपनी के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशकों का चयन किया है। ठीक है, जो वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो है यह वित्त मंत्रालय के वित्तीय सेवा विभाग के अधीन है। किसके अंतर्गत है? तो वित्त मंत्रालय के वित्तीय सेवा विभाग के अधीन कार्यरत है। जो <clears throat> वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो है को बैंक्स ब्यूरो की जगह स्थापित किया गया है। आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जो वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो है इसने बैंक्स बोर्ड ब्यूरो को प्रतिस्थापित कर दिया है। ऐसा क्यों करना पड़ा? दरअसल दिल्ली हाईकोर्ट का निर्णय आया था और दिल्ली हाईकोर्ट के निर्णय को ध्यान में रखते हुए सरकार ने ऐसा किया है, अर्थात बैंक्स बोर्ड ब्यूरो को ब्यूरो की जगह पर वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो की स्थापना किया है। गठन कब किया गया? वर्ष 2016 में केंद्र सरकार के द्वारा किया गया था। उद्देश्य ये है कि जो बैंकिंग वित्तीय क्षेत्र में सुधार और पर्यवेक्षण करना था उस पर्यवेक्षण को करना है। बीमा कंपनियों सहित यहाँ अन्य वित्तीय संस्थान भी इसके दायरे में शामिल हैं। ठीक है, इसके साथ साथ कुछ और इसी से संबंधित बातें, इसकी संरचना क्या होगी, केंद्र सरकार द्वारा इसके अध्यक्ष को नामित किया जाता है, जो पदेन सदस्य होते हैं, ठीक है, वित्तीय सेवा विभाग व लोक उद्यम विभाग के प्रभार, प्रभारी सचिव इसके पदेन सदस्य होते हैं। साथ ही साथ भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष, आरबीआई के डिप्टी गवर्नर, ये सभी इसके पदेन अध्यक्ष, पदेन सदस्य होते हैं। पदेन सदस्य का मतलब ये है कि इस पद पर जो भी होगा वो इस पद पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, कोई अंशकालिक सदस्य संबंधित क्षेत्र की जानकारी रखने वाला व्यक्ति हो सकता है। इससे संबंधित बातों को हम लोगों ने देख लिया। आगे बढ़ते हैं और प्रश्न पर चलते हैं। इसमें कौन सा सही, कौन सा सही है? तो सभी चारों ऑप्शन इसमें से सही हैं, जैसा कि हम लोगों ने व्याख्या देख लिया था। आगे बढ़ें, अगले प्रश्न को देखें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अंतर्दृष्टि डैशबोर्ड के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन ये कह रहा है, वित्त मंत्री द्वारा अंतर्दृष्टि नाम से एक वित्तीय समावेशन डैशबोर्ड शुरू किया गया है। दूसरा कथन, कथन ये कह रहा है, इसका उद्देश्य देश के अंतिम व्यक्ति तक वित्तीय सेवाओं को पहुंचाना है। अब आपसे पूछा गया है सही नहीं है, तो सही नहीं है इसको देख लेते हैं।
यहाँ पर चर्चा में क्यों है भारतीय रिजर्व बैंक, यहाँ पर रिजर्व बैंक के गवर्नर ने अंतर्दृष्टि नाम से एक वित्तीय समावेशन डैशबोर्ड का अनावरण किया है। इसका उद्देश्य ये है कि देश के अंतिम व्यक्ति तक वित्तीय सेवाओं की पहुंच, पहुंच बढ़ाना या पहुंचाना। इसका मतलब ये है कि वित्तीय समावेशन करना, वित्तीय समावेशन, वित्तीय समावेशन का मतलब क्या है? वित्तीय सेवाओं तक पहुंच, वित्तीय सेवाओं तक पहुंच, तक पहुंच की बात हो रही है, ठीक है। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि बैंक में आपका अकाउंट खुल गया तो वो वित्तीय समावेशन हो गया, वो बैंकिंग समावेशन है। वित्तीय समावेशन का मतलब ये है कि वित्तीय सेवाओं तक, वित्तीय सेवाओं में केवल बैंक से ऋण प्राप्त करना या बैंक में अपना धन जमा करना ही नहीं है, बल्कि बीमा क्षेत्र में भी पहुंच इत्यादि बातें, इन सभी को मिलाकर के वित्तीय क्षेत्र की बात होती है, वित्तीय सेवाओं तक पहुंच, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, इसका उद्देश्य आरबीआई की ओर से आंतरिक स्तर पर किया जाएगा और कार्य क्या किया जाएगा, तय मानकों के अनुरूप वित्तीय समावेशन की प्रगति का आकलन किया जाएगा, निगरानी हेतु आवश्यक अंतर्दृष्टि समझ विकसित करना, देश में व्यापक स्तर पर वित्तीय सेवाओं की कमी वाले क्षेत्रों का पता लगाना और फिर जब पता लगा पाएंगे तो वित्तीय समावेशन को हम सुनिश्चित कर पाएंगे। तो ये आप लोगों ने देख लिया। अब इससे संबंधित जो अन्य बातें हैं उसको देख लीजिए। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि सही नहीं है, तो सही कौन सा नहीं है? वित्त मंत्री द्वारा वित्तीय समावेशन डैशबोर्ड शुरू किया गया है। यहाँ पर हम लोगों ने बात कर लिया था कि किसके द्वारा किया गया है, तो भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर ने किया है, इसलिए यहाँ पर जो आपका गलत होगा ये पहला गलत होगा, चूंकि आपसे गलत ही पूछा गया है, तो सही ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देख लें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित महत्वपूर्ण खनिजों पर विचार कीजिए। कॉपर, फास्फोरस, एंटीमनी, पोटास, सोना, कोबाल्ट, ग्रेफाइट। हाल ही में खान मंत्रालय के तहत विशेषज्ञ समिति ने भारत के लिए 30 महत्वपूर्ण खनिजों में एक समूह की पहचान की है। 30 महत्वपूर्ण खनिजों में कहा गया है एक समूह की पहचान की है। उपर्युक्त में से कौन से महत्वपूर्ण खनिज इसमें शामिल हैं, तो ये पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन शामिल हैं। तो एक बार इसकी व्याख्या देख लेते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। चर्चा में क्यों है, तो खान मंत्रालय ने भारत के लिए महत्वपूर्ण खनिज पर देश की पहली रिपोर्ट जारी करते हुए रक्षा, कृषि, ऊर्जा, फार्मास्यूटिकल, दूरसंचार आदि क्षेत्रों की आवश्यकताओं के दृष्टिगत महत्वपूर्ण खनिजों की व्यापक सूची की पहचान की है। ये कौन सी सूची है, इसमें कौन-कौन से खनिज धातु शामिल हैं। मंत्रालय ने खनिजों की पहचान के लिए समिति का गठन किया था। समिति ने 30 महत्वपूर्ण खनिजों के लिए एक समूह की पहचान की जिसमें शामिल हैं, कौन-कौन सी बातें शामिल हैं, तो ये सब कुछ इसमें शामिल है। एंटीमनी, बोरे, बोरिलियम, विस्मथ, कोबाल्ट, कॉपर इत्यादि इतनी सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। और ये कहा गया है कि प्रत्येक खनिज को भारत के भूवैज्ञानिक भंडारण में उनकी सीमित उपलब्धता के आधार पर नामित किया गया है। सीमित उपलब्धता के आधार पर खनिजों की यह सूची खनन क्षेत्र में रणनीतिक योजना बनाने, नीति निर्माण और निवेश संबंधी निर्णय लेने में मार्गदर्शन करेगा। मार्गदर्शन करने के साथ साथ ये भी कहा जा रहा है जो महत्वपूर्ण खनिज हैं वो किसकी बात की जा रही है, यह वर्तमान की आधुनिक प्रौद्योगिकियों के निर्माण के आधार हैं। जो प्रौद्योगिकी का निर्माण किया जा रहा है, प्रौद्योगिकी आधारित लगातार अर्थव्यवस्था आगे बढ़ रही है। डिजिटल अर्थव्यवस्था की बात कर लीजिए तो प्रौद्योगिकी में इन खनिज धातुओं का इस्तेमाल होता है। इन खनिजों की आपूर्ति श्रृंखला के बाधित होने से खतरा बना रहता है। मतलब अगर आपूर्ति बाधित होगी, स्वाभाविक सी बात है, जैसे आप लोगों ने सेमीकंडक्टर मिशन के बारे में पढ़ा होगा। सेमीकंडक्टर मिशन भारत ने लॉन्च किया है और सेमीकंडक्टर का आयात बाधित होने की वजह से उस समय गाड़ियों की जो डिलीवरी है वो डिले हो गई थी, तो उसी के संदर्भ में बात किया जा रहा है। आपूर्ति श्रृंखला के बाधित होने का खतरा बना रहता है। इनका इस्तेमाल इलेक्ट्रिक उद्योग आदि में किया जाता है। ठीक है, भारत के प्रमुख आयातक स्रोत कौन से हैं? कोबाल्ट के चीन, अमेरिका व जापान, लिथियम के चीनी, रूस व चिली, रूस व चीन, निकेल के स्वीडन और चीन इत्यादि। अब इससे संबंधित बातों को देखने के बाद अब बात कर लेते हैं इसमें से सही कौन सा है। तो ए ऑप्शन आपका सही है, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर पांचवा नहीं है, अर्थात सोना को छोड़ करके बाकी सभी इसमें शामिल हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देख लें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, mission on advance and high impact research के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है इसकी शुरुआत नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय और विद्युत मंत्रालय ने किया है। दूसरा, इसका उद्देश्य विद्युत क्षेत्र में उभरती प्रौद्योगिकियों का लाभ उठाना है। तीसरा, इसकी तकनीकी कार्यक्षेत्र समिति की अध्यक्षता केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के अध्यक्ष करेंगे। चौथा कह रहा है आरंभ में यह मिशन वर्ष 2023-24 से 2027-28 पाँच वर्ष तक की अवधि के लिए है। तो ये पूछा गया है आपसे सही कौन सा है। एक बार इसकी व्याख्या देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं।
चर्चा में क्यों है? नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय और विद्युत मंत्रालय ने संयुक्त रूप से माहिर की शुरुआत की है। माहिर का उद्देश्य क्या है? विद्युत क्षेत्र में उभरती प्रौद्योगिकियों का लाभ उठाना। विद्युत मंत्रालय, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय तथा उनके अधीन आने वाले केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम के साथ साथ केंद्र के बजटीय संसाधन से इस मिशन का वित्त पोषण किया जाएगा। यह मिशन प्रौद्योगिकी जीवन चक्र के आधार पर लागू है। प्रौद्योगिकी जीवन चक्र, साथ ही साथ यह भी कहा गया है यह आइडिया टू प्रोडक्ट पर आधारित है। इसके अलावा उत्पाद की अवधारणा से लेकर उसके विनिर्माण तक की अवधि में यह शामिल होगा। साथ ही यह भी कहा गया है इस मिशन को शुरुआत में वर्ष 2023-24 से वर्ष 2027-28 तक पाँच वर्ष की अवधि के लिए तैयार किया गया है। तो इससे संबंधित बातों को हम लोगों ने समझ लिया। इससे संबंधित बातों को समझने के बाद कुछ और बातें इसी के संदर्भ में। मिशन के कार्य क्या हैं? मिशन का जो कार्य है, ऊर्जा क्षेत्र के लिए उभरती हुई प्रौद्योगिकियों एवं भविष्य में प्रासंगिक रहने वाले क्षेत्रों की पहचान करेगा। कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जो भविष्य में भी प्रासंगिक बने रहेंगे या उनकी प्रासंगिकता बनी रहेगी। यह ऊर्जा क्षेत्र के लिए एक जीवंत और नवोन्मेषी परिवेश का निर्माण करेगा। अनुसंधान एवं विकास में तेजी लाने के लिए विदेशी संबंधों का ये लाभ उठाएगा। साथ ही साथ विद्युत क्षेत्र में भारत की अग्रणी देशों की सूची में शामिल करने में मदद करेगा। विद्युत क्षेत्र में भारत को कहा जा रहा है कि अग्रणी देशों में भारत को शामिल करने में ये सहायता करेगा। मिशन की संरचना क्या है? तकनीकी कार्य क्षेत्र समिति, केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करेंगे। साथ ही यह समिति विद्युत क्षेत्र में विश्व स्तर पर जारी अनुसंधान और उभरते क्षेत्रों का सर्वेक्षण व पहचान करेगी। साथ ही साथ इस संबंध में शीर्ष समिति को सिफारिशें भी देगी। इसकी व्याख्या देखने के बाद अब बात कर लेते हैं आ, इसकी आ, इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर डी है, अर्थात सभी चारों इसमें से सही हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देख लें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? आठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट ई नैम के संदर्भ में गलत है? आपसे गलत पूछा गया है। तो ये क्या कह रहा है? यह पोर्टल पूरी तरह से केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित है। दूसरा कह रहा है इसे वर्ष 2016 में आरंभ किया गया था। सी कह रहा है यह केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत कार्यान्वित है। डी कह रहा है इसके तहत किसान अपने राज्य की सीमा में ही उपज बेच सकता है। दरअसल आपसे यहाँ पर गलत पूछा गया है। इसके माध्यम से किसान केवल अपने राज्य की सीमा में नहीं बल्कि दूसरे राज्यों में भी अपना फसल बेच सकता है।
यहाँ पर देख लें व्याख्या। ई नैम पोर्टल द्वारा वित्त वर्ष 2024 में एक ट्रिलियन रुपए के व्यापार को पार करने का अनुमान लगाया गया है, ये अनुमान है, ठीक है। नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट पोर्टल, जिसे ई नैम कहते हैं संक्षेप में, एक अखिल भारतीय इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग पोर्टल है जिसके माध्यम से किसान अपनी फसल को बेच सकते हैं, ठीक है। यह पोर्टल मौजूदा कृषि उपज बाजार समिति मंडियों को एक साथ जोड़ने का काम करता है। इसे वर्ष 2016 में आरंभ किया गया था। यह पूरी तरह से केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित है। साथ ही साथ इसे केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत लघु कृषक कृषि व्यापार संघ कार्यान्वित, कार्यान्वित करता है। प्लेटफॉर्म ऑफ प्लेटफॉर्म की सुविधा भी यहाँ पर उपलब्ध कराई गई है। इससे किसान अपने राज्य की सीमा के बाहर भी अपनी फसल की बिक्री कर सकते हैं या अपने फसल को बेच सकते हैं। इसमें से सही कौन सा विकल्प है? सही विकल्प डी है। आगे बढ़ें, अगले प्रश्न को देख लें। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? कोयला और लिग्नाइट अन्वेषण योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, यह योजना देश में उपलब्ध कोयला संसाधनों को प्रमाणित करती है। दूसरा कथन कह रहा है, यह वर्ष 2021-22 से वर्ष 2029-30 तक की अवधि के लिए जारी रहेगी। अब ये आपसे सही पूछा गया है, इसकी व्याख्या देख लेते हैं। व्याख्या देखने के बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चर्चा में क्यों है? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कोयला और लिग्नाइट के अन्वेषण योजना को जारी रखने को मंजूरी दी है। मंजूरी देने के साथ साथ यह एक केंद्रीय क्षेत्र की, यह एक केंद्रीय क्षेत्र की एक योजना है। दूसरी बात, यह योजना 2021-22 से 2025-26 तक की अवधि के लिए है। कोयला और लिग्नाइट अन्वेषण योजना है, ठीक है। कोयला और लिग्नाइट का अन्वेषण कार्य दो व्यापक चरणों में आयोजित किया जाता है। कौन-कौन से? एक तो प्रमोशनल अर्थात क्षेत्रीय अन्वेषण की बात कही गई है। दूसरी बात, गैर कोल इंडिया लिमिटेड ब्लॉक्स में विस्तृत अन्वेषण, ठीक है। यह योजना देश में उपलब्ध कोयला संसाधनों को प्रमाणित करती है, इनकी मात्रा का अनुमान लगाती है कि इनकी मात्रा कितनी है। इससे कोयला खनन शुरू करने के लिए विस्तृत परियोजना रिपोर्ट तैयार करने में सहायता भी मिलती है, ठीक है। इसके बारे में हम लोगों ने बात कर लिया। अब देख लेते हैं कि इसका सही विकल्प कौन सा है। तो सही विकल्प ए है। यहाँ पर देखिए सही विकल्प ए है, केवल एक इसमें से सही है, ठीक है। चलिए आपसे सही पूछा गया है, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देख लें। प्रश्न संख्या 10, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन पेट्रोलियम कोक, यहाँ पर पेट की बात कही है, पेट कोक के संदर्भ में गलत है। आपसे गलत पूछा गया है। इसमें 80% से अधिक कार्बन होता है, भारत विश्व में पेट कोक का सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है। सी कह रहा है भारत में लिथियम आयन बैटरी के उत्पादन के लिए इसका आयात प्रतिबंधित है। डी कह रहा है सीमेंट उद्योग के लिए भारत में इसके आयात की छूट है। अब यहाँ इसकी व्याख्या देख लेते हैं, ठीक है। चर्चा में क्यों है? भारत सरकार ने लिथियम आयन बैटरी के लिए ग्रेफाइट एनोड सामग्री बनाने के लिए पेट्रोलियम कोक, पेट कोक के आयात की अनुमति दी है। अब बात यह है पेट कोक क्या होता है? यह पेट्रोलियम, आप ऐसे कह सकते हैं, जो पेट्रोलियम रिफाइनरी, रिफाइनिंग है, रिफाइनिंग की प्रक्रिया से प्राप्त होने वाला पेट, पेट कोक एक उप उत्पाद है। अब इस उप, उप उत्पाद में क्या-क्या बातें शामिल होती हैं? इसमें उच्च सल्फर होता है, उच्च कार्बन कंटेंट होता है, जिसकी वजह से इसमें निम्न राख भी देखने को मिलता है। इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है? तो जो उद्योग हैं तापीय ऊर्जा के उत्पादन के लिए पेट कोक का इस्तेमाल करते हैं। अब इससे संबंधित अन्य बातों को देख लें। विदेश व्यापार महा महानिदेशालय की ओर से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि निडल पेट कोक का आयात, ठीक है, आयात कच्चे माल के रूप में लिथियम आयन बैटरी के लिए ग्रेफाइट एनोड सामग्री बनाने के लिए किया जा सकता है। दूसरी बात, ईंधन के लिए इसका आयात पूरी तरह से प्रतिबंधित है। प्रमुख बिंदु क्या है? तो वर्ष 2018 में सरकार ने पेट कोक के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया था, 2018 की बात है। सीमेंट, चूने के भट्ठे, कैल्शियम कार्बाइड और गैसीकरण उद्योगों के लिए इसके आयात में छूट भी दी गई है। भारत विश्व में पेट कोक का सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है, ठीक है। भारत अपने वार्षिक पेट कोक उपभोग का आधे से अधिक आयात करके पूरा करता है। यह आयात मुख्य रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका से किया जाता है, यूएसए से किया जाता है। तो इससे संबंधित बातों को देखने के बाद अब बात कर लेते हैं कौन सा सही है। इसमें से केवल और केवल यहाँ पर, सॉरी, आपसे गलत पूछा गया है, तो भारत में लिथियम आयन बैटरी के उत्पादन के लिए इसका आयात प्रतिबंधित है, ये गलत है। तो इस तरह से जो महत्वपूर्ण प्रश्न थे, महत्वपूर्ण प्रश्न 10 प्रश्नों को आप लोगों ने देखा, हमने उसे एमसीक्यू के माध्यम से कवर किया। आज के सेशन में मेरे साथ इतना ही, अगले सेशन में मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।